सुरेश शर्मा जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, लेकिन बृजगोपाल जी ब्रेक पर जाने से पहले अपनी बात कुछ कह रहे थे, कंप्लीट कर लीजिए, फिर मैं रिएक्शन लूंगा स्वदेश जी से।
आपने पूछा था कि ये वातावरण चुनाव के समय कैसे बदलता है और मुद्दे से भटकते हैं।
हम्म
आप याद करिए कि ये वोट जिहाद का मुद्दा उठाया किसने? ये उठाया सलमान खुर्शीद की बेटी ने। पाकिस्तान से डरना चाहिए, ये कौन कह रहा है? मणिशंकर अय्यर कह रहे हैं। देश के चार लोगों में पश्चिम पूरब का आदमी चाइना के लोगों की तरह लगता है, पश्चिम का आदमी अरब की तरह लगता है, उत्तर का आदमी अंग्रेजों की तरह लगता है और दक्षिण का आदमी अफ्रीकियों की तरह लगता है। ये कौन कह रहा है? congress के विदेश विभाग के अध्यक्ष और प्रधानमंत्रियों के पंद्रह वर्ष सलाहकार रहे सैम पित्रोदा। तो ये मुद्दों से भटकाने का काम हमेशा congress पार्टी करती है। और मैं फिर से कहता हूं, जो लोग अल्पसंख्यक समुदाय और खासतौर से मुसलमानों से एकत्रित होकर, संगठित होकर वोट डालने की अपील करते हैं, तब ये नहीं सोचते हैं कि ये देश इस तरह मतों के विभाजन को स्वीकृति नहीं देता है। और केवल लोगों ने ये समझ लिया है कि विकास के मुद्दों से भटका कर काल्पनिक मुद्दों पर चुनाव ले जाना और टच एंड गो की पॉलिटिक्स करना आप लगा।
हम्म। ठीक है स्वदेश जी, शुरुआत तो सलमान खुर्शीद की भतीजी ने ही की थी ना वोट जिहाद की बात कहकर, अब bjp उसे क्लाइमेक्स तक पहुंचा रही है तो फिर ऐतराज किस बात का है? ये बृजगोपाल लोहिया जी का कहना है।
देखिए अपर्णा अपर्णा जी, सच बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी और nda गठबंधन गठबंधन तीन जो हुए फेज में बहुत पीछे जा चुकी है, इसलिए माननीय प्रधानमंत्री और अमित शाह जी <clears throat> बौखला गए हैं और इनकी बौखलाहट इससे भी दिखती है। जैसे रायबरेली में एक उदाहरण देता हूँ, एक पत्रकार ने एक महिला को रिकॉर्ड किया जिसने कहा कि हम पैसे लेकर के आए हैं रैली में अमित शाह की में, तो उस पत्रकार को पीछे ले जा कर के पिटाई की, उसके पैसे भी छीन लिए और वीडियो वो वायरल भी हुआ। लेकिन और ऐसे ही अमेठी की बात करूं तो अमेठी में congress कार्यालय के सामने तोड़फोड़ करते हैं, परेशान करते हैं और यहीं तक नहीं रुकिए आप, ये जनता के वोट से इतने भयभीत हैं, इतने डरे हुए हैं कि सूरत में जाके किस तरह का कांड कर देते हैं, इंदौर Madhya Pradesh में कैसा कांड कर देते हैं, किसी से छुपा नहीं है। खजुराहो में दीपक यादव एक वरिष्ठ ने, वरिष्ठ नेता जिसकी पत्नी दूसरी तीसरी बार एमएलए चुनाव लड़ने वाली थी सांसद का, उनका फॉर्म रिजेक्ट करवा इधर, मतलब सत्ता का दुरुपयोग करना।
बिल्कुल सही आपने कहा, वरिष्ठ नेता, वरिष्ठ नेता, और तब भी क्या कमी थी, कमी के बारे में अवगत कराया गया, वक्त रहते भी उस कमी को दूर नहीं किया गया, ये बहुत महत्वपूर्ण बात आपने कही है। मेरे सहयोगी पुनीत भी जुड़ गए हैं हमारे साथ वर्चुअल स्टूडियो से। पुनीत जी आप कर लीजिए बात पूरी
अपर्णा जी बात पूरी, अपर्णा जी, अपर्णा जी निवेदन करूंगा मेरी बात पूरी हो जाए।
कर लीजिए।
देखिए वो दो बार वो Madhya Pradesh की विधायक भी रही हैं, क्या वो कमियां तब नहीं थी क्या, आप बताइए। और जैसे ही हमारे एक परंपरा है कि हम जैसे ही नामांकन देते हैं निर्वाचन अधिकारी के हाथ में, वो देखता है अगर हस्ताक्षर नहीं होते तो वही रोकता है, अरे भैया आपने हस्ताक्षर करना छोड़ दिया। कुल मिला के ये कमियां कूटरचित तरीकों से हमने चुनाव आयोग में शिकायत भी की पर कुछ हुआ नहीं है। सूरत का जिक्र अगर करेंगी तो आप पाएंगी। और रहा सवाल, एक सवाल और आया था हिंदू मुस्लिम वाला, तो आप बताइए पाकिस्तान के दो टुकड़े करने के बाद congress ने कभी राजनीति नहीं की, लेकिन माननीय प्रधानमंत्री महोदय बिन बुलाए नवाज शरीफ के यहाँ जाते हैं, उनकी माँ के चरण चुंबन करते हैं और उनके यहाँ बिरयानी खाते हैं, उनका नमक खा करके आते हैं बिना बुलाए। बुलाया किसी ने नहीं था। अपनी शपथ ग्रहण समारोह में विशेष मेहमान के रूप में नवाज शरीफ को बुलाते हैं और आडवाणी जी, प्रधानमंत्री जी के गुरु, राजनीतिक गुरु, वो जिन्ना की मजार में मत्था टेकने जाते हैं। और चीन की अगर बात करें तो आप झूले में झूल रहे हैं, चीन 35 किलोमीटर अंदर घुस आया है, हमारे हिंदुस्तान के गांवों के नाम बदल रहा है, उस पर जवाब नहीं देते। आडवाणी जिसका नाम ले लेकर के हमने संसद में जवाब मांगा, माननीय प्रधानमंत्री महोदय कभी नहीं बोले, 10 साल में नहीं बोले। लेकिन जब चुनाव हारता देखा तो अडानी को बोलने लगे कि टेम्पो भर भर के रुपया मिला है, माल मिला है। और तो हम कहते हैं और कहते हैं कि प्रधानमंत्री कहते हैं अपने मुंह से कि rahul gandhi अब नाम नहीं लेते, जबकि मैं आपको बता दूं, आप रिकॉर्ड है ये बात, आप रिकॉर्ड कर देख लीजिए सर्च करके, 3 अप्रैल से अब तक माननीय राहुल माननीय rahul gandhi जी 131 बार आडवाणी पर सवाल उठा चुके माननीय प्रधानमंत्री से, एक तीस बार अंबानी के लिए सवाल उठा चुके हैं माननीय प्रधानमंत्री
अपर्णा
बृजगोपाल जी कुछ कह रहे हैं, आप ही की बात है।
महोदय। सिर्फ बौखलाहट में ये जवाब दे रहे हैं।
पुनीत, आपका भी सवाल तो आप भी ले लीजिए। जी
नहीं, लोया जी कुछ कहना चाह रहे हैं, ले लेते हैं जवाब।
नहीं नहीं, देखिए, बातें करते करते स्वदेश भाई साहब ये भूल जाते हैं कि वो कहाँ चले गए। खुद ही कह रहे हैं कि हम हिंदू मुस्लिम करते हैं, और वो ये भी बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी पाकिस्तान जाने का साहस भी रखते हैं। खुद ही बता रहे हैं कि <clears throat> हम नहीं कह रहे हैं। और जो, जो एक बात वो कह रहे हैं कि
नहीं, ये पाकिस्तान प्रेम, पाकिस्तान प्रेम आपका, हमने दो टुकड़े किए, हमने दो टुकड़े किए, लगे राजनीति नहीं की, इसका जवाब दे दो आप।
आपकी बात मगर उन्नीस सौ बासठ में घुस गया है, अभी नहीं घुसा है।
हमने दो टुकड़े किए ना,
ये फिर से कह रहा
हमने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए, हमने नब्बे हजार सैनिकों को घुटने टिकाए हैं।
हूं में
पाकिस्तान के नब्बे हजार सैनिकों ने हिंदुस्तान की सेना के सामने घुटने टेके आत्मसमर्पण किया, पर हमने राजनीति नहीं की।
जो थे और जो
हम
उनके राज में
अरे
और आप बताएं, आपको
घुस
स्वदेश जी, स्वदेश जी उनको बोलने दीजिए, क्योंकि वो स्काइप से जुड़े हुए हैं, तो वो आपकी बातों का उतना, अगर आप दोनों समय में एक साथ बोलेंगे तो ओवरलैप होंगे।
पुलवामा हमला हुआ जिसमें तीस किलो आरडीएक्स कहां से आया?
वो स्काइप से जुड़े हुए हैं तो उन्हें बोलने दीजिए एक बार। जी
देखिए अपर्णा जी, मेरा आग्रह यह है कि स्वदेश जी कह रहे हैं उसका मूल्यांकन नहीं कर रहे हैं कि चीन 35 किलोमीटर अंदर घुसाया। कब घुसाया? जब चाचा नेहरू की सरकार इस देश में हुआ करती थी उन्नीस सौ बासठ में, जब हिंदी चीनी भाई भाई का आप नारा दे रहे थे तब घुसाया, और उसको कोट कर रहे हैं 2024 में। आरोप किस पर लगा रहे हैं पहले ये कहें आप, ये बताएं ना कि
नहीं लोया साहब, लोया साहब, लोया साहब, शायद सुनिए, सुनिए लोया साहब, बृजगोपाल जी, बृजगोपाल जी सुनिए तो सही, आपने शायद ध्यान से सुना नहीं।
हजार ने सौंपी या नहीं?
उन्होंने ये कहा कि चाइना जो है हिंदुस्तान के गांवों का नाम बदल दे रहा है, ये उन्नीस सौ बासठ में नहीं हुआ था, इसका जवाब चाहिए उनको।
नहीं नहीं, मैं आपसे फिर कह रहा हूं कि अगर चीन ने भारत के गांवों का नाम बदलने की कोशिश अरुणाचल प्रदेश में करी है तो प्रधानमंत्री ने पहली बार 75 वर्षों में केवल नरेंद्र मोदी एक प्रधानमंत्री है जिन्होंने अरुणाचल जाकर वहां से चीन, चीन को ललकारने का काम किया।
हम्म,
नहीं तो आप याद करिए, चीन भारत के प्रधानमंत्री की अरुणाचल
और जवाब क्या दिया गया?
लोया साहब, जवाब क्या दिया गया?
कर
जवाब ये दिया गया कि अगर हम आपके गांव का नाम बदल दें तो कैसा लगेगा। ये ऐसा थोड़ी होता है।
नहीं,
ये आपको लगता है कि ये इससे, ये इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में इस तरीके के जवाब होते हैं क्या?
पॉलिटिक्स,
कूटनीति ऐसी होती है क्या?
परंतु एक मिनट, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को देश में तो एकता के साथ उसका विरोध होना चाहिए कि आधे लोग चीन के साथ भी खड़े होंगे। मैं वही कह रहा हूं, जब जब इस देश में आपस में विभाजन हुआ है, विदेशी ताकतों ने लाभ उठाया है और congress पार्टी उनके हाथों में खेलने का काम कर रही है और एमओयू साइन कर रही है।
बड़ी खबर, बड़ी खबर, एमपी में तीन बजे तक के मतदान के प्रतिशत बता देते हैं। इस वक्त उनसठ फीसद मतदान देवास में तीन बजे तक तिरसठ दशमलव शून्य आठ, उज्जैन में तीन बजे तक साठ दशमलव आठ तीन, मंदसौर में तीन बजे तक इकसठ दशमलव पांच आठ फर्स्ट डिवीजन हो गया। लेकिन इंदौर, इंदौर बहुत पीछे है, अड़तालीस फीसद मतदान इंदौर में, रतलाम में तीन बजे तक बासठ दशमलव सात आठ फीसद मतदान हुआ है। तो मध्य प्रदेश में तीन बजे तक का मतदान प्रतिशत आ गया है उनसठ कुल मिलाकर मतदान प्रतिशत, और इसमें अगर ये साठ फीसद को भी पार नहीं कर पाया तो ये इसकी वजह इंदौर है, क्योंकि इंदौर के लोग जो है वोट नहीं कर रहे हैं, और यही वजह है कि तीन बजे तक इंदौर का वोटिंग परसेंटेज सबसे कम अड़तालीस फीसद के आसपास दर्ज किया जा रहा है। क्या आखिर वजह है इसके पीछे कि इंदौर में जो जो कि इंदौर नंबर वन कहा जाता है सफाई में, और वहां पर प्रण लिया जाता है कि हम जो है वो नंबर वन आकर रहेंगे, मतदान में भी नंबर वन आएंगे, लेकिन आखिर इंदौर की जनता को क्या हो गया? क्यों इंदौर की जनता इस तरीके से उसका बिहेव सामने आया चुनाव को लेकर? ये जो है ये तमाम बातें जो है सवाल उठते रहेंगे। तो चलिए अब डिबेट पर फिर से चलते हैं। हमारे मेहमान जो हैं वो लगातार जुड़े हुए हैं। लोया साहब, इंदौर के बारे में खबर आ रही है, क्या क्या कहेंगे इस पर, क्या प्रतिक्रिया आपकी?
निश्चित देखिए, अगर इंदौर के लोगों को ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी तो एक तरफा जीत रही है, हमारी क्या आवश्यकता है, तो मैं उनसे आपके माध्यम से आग्रह करना चाहता हूं कि जब इतिहास लिखा जा रहा हो तब आपकी उसमें उपस्थिति क्या है और आपकी भूमिका क्या है, ये सुनिश्चित करने का काम करें।
हम्म
आज इंदौर की जनता के ऊपर बहुत बड़ी जवाबदारी है। ये देश एक नया इतिहास बनाने जा रहा है, ऐसा ना हो कि आप अपनी भागीदारी से उसमें चूक जाएं। तो सबसे पहले उसमें भागीदारी करिए।
हम्म इंदौर के बारे में लोया साहब, इंदौर के बारे में इंदौर के लोगों को ये समझाने की जरूरत इस चुनाव में bjp को क्यों पड़ रही है, इसका जवाब दीजिएगा जो आप कह रहे हैं, क्योंकि पिछला वोटिंग परसेंटेज भी मुझे याद है।
देखिए, मैं दो तरह का प्रचार उसमें चल रहा है। एक लोकतंत्र को मजबूत करने का प्रचार भारतीय जनता पार्टी कर रही है कि देश के निर्माण के लिए वोट दें, आप देश के भविष्य के लिए वोट दें और लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए वोट दें। दूसरी ओर वहां एक नेगेटिव कैंपेन चलाया जा रहा है कि मतदान से दूर रहें, और ये केवल इंदौर में नहीं चलाया जा
ना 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 लोया साहब, नहीं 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 नहीं, नेगेटिव कैंपेन नहीं है वो, नोटा का कैंपेन है पहली बात।
नोटा के लिए चलाया जा रहा है।
और नोटा सुन ली, सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए प्लीज प्लीज सुन लीजिए, नोटा भी वोट कास्ट करना तो होता है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं किसी भी bjp ने क्या किया congress, ये सवाल नहीं है मेरा।
रहा। फिर जी
मेरा ये सवाल है कि इसके बावजूद आपने प्रचार किया, आप कह रहे हैं कि हम परिपक्वता की राजनीति कर रहे हैं, पॉजिटिविटी की राजनीति कर रहे हैं, वो निगेटिविटी की राजनीति कर रहे हैं, नोटा के लिए कर रहे हैं। मेरा ये सवाल है कि उसके बावजूद 48 परसेंट वोटेज वोट परसेंटेज क्यों है तीन बजे तक?
नहीं, मेरा आपसे आग्रह वही है, आप मेरी बात पूरी सुन लेंगे कि हाँ, एक पक्ष ये उम्मीद कर रहा है कि मतदान का प्रतिशत कम रहा है और आज से नहीं कर रहा है, 20 अप्रैल से लगातार कर रहा है, पहले चरण से, कि कम मतदान होने से congress को लाभ होता है, ये उन्होंने मान लिया है। और जनता को इस
इंदौर में लाभ हो, होगा क्या? फिर वही कॉन्ट्रेडिक्टरी बात हो गई। इंदौर में कहां लाभ? आप तो कह रहे हैं एक तरफा जीत रहे हैं हम।
तीन में मतदान सबसे कम है, इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। किस विधानसभा में कम है? देपालपुर में, इंदौर में ज्यादा मतदान है, वहां राव में ठीक मतदान है, वहां जो अ, अ, हमारी ग्रामीण विधानसभाएं उनमें मतदान का परसेंटेज बहुत अच्छा है।
हम्म हम्म
मैं इंदौर शहर के लोगों से भी आपके माध्यम से आग्रह कर रहा हूं कि आप भी कृपया लोकतंत्र के इस यज्ञ में अपनी आहुति डालिए।
हम्म वो भी तब है जब इंदौर की सबकी सब आपके पास है विधानसभाएं, वो भी तब है। नहीं है अपर्णा, ये आश्चर्यजनक नहीं लग रहा आपको?
बिल्कुल पुनीत, और देखिए जाहिर सी बात है जब शुरुआत हुई थी, मुझे याद है कैलाश विजयवर्गीय कहते कि आठ लाख रहेगा जीत का अंतर, और फिर जैसे ही अक्षय कांतिबम bjp में चले जाते हैं उसके बाद congress नोटा को प्रमोट करना शुरू करती है, तो उसके बाद एग्रेसिव जवाब में bjp यहां पर स्ट्रैटेजी अपनाती है।
हम्म
तो क्या नोटा से घबरा गई bjp, ये बड़ा सवाल है। आ, सर आपको सुरेश जी क्या लगता है आपको कि यहाँ पर, क्योंकि जाहिर सी बात थी इंदौर को लेकर आश्वस्त तो है bjp, लेकिन कहीं ये ना हो कि जो किया जो हुआ कि अक्षय कांतिराम bjp में आ गए और उसके बाद कहीं लोग लोग नोटा की ओर ना रुख मोड़ ले अपना।
मुझसे है सवाल ये?
जी
जी जी
नहीं, देखिए, नोटा अपनी जगह है और नोटा का प्रचार भी अच्छा हुआ है, नोटा अधिकार भी है, लेकिन इंदौर में जो मत प्रतिशत है वो इस अनुमान से कम नहीं कहा जा सकता, क्योंकि वहां congress का कोई कैंडिडेट नहीं है। तो केवल नोटा में मतदान करने के लिए बड़ी संख्या में लोग जाएंगे ऐसा बिल्कुल नहीं मानना चाहिए।
हम्म
हम्म हम्म
हम्म
एक दूसरा, दूसरा आंकड़ा आपको देखना पड़ेगा, वो ये कि 2009 में 50% के आसपास ही मतदान हुआ था 2009 में।
हम्म हम्म
तो इसलिए 48% यदि 3 बजे तक का मतदान है तो 3 घंटे और बाकी हैं। और अभी जो प्रयास हो रहा है इंदौर का, जो मेरे पास खबर के रूप में आया है, वो कि कैलाश विजयवर्गीय और बाकी लोगों ने वहां बैठ के लेकर के और मतदान अधिक बढ़ाने के लिए अपील की है, तो मुझे लगता है ये एक सम्मानजनक स्थिति तक चला जाएगा।
हम्म हम्म
लेकिन इन सबके बावजूद जो इंदौर का राजनीतिक घटनाक्रम है उसकी अनदेखी नहीं की जा सकती।
हम्म
वह लोकतंत्र के लिहाज से कतई अच्छा नहीं कहा जा सकता। किसी भी प्रत्याशी के द्वारा नामांकन वापस लिया जाना ये बहुत सवाल उठाता है और इन सवालों को bjp का को इसका सवालों का सामना करना पड़ेगा।
हम्म हम्म bjp को इसके सवालों का जवाब सामना करना पड़ेगा। तो लोया साहब, ये सवाल जो उठ रहे हैं इसका सामना आप करने के लिए तैयार है, ठीक है, लेकिन स्वदेश जी के पास चलते हैं। स्वदेश जी, आ, क्या कहेंगे इंदौर के बारे में? पहले इंदौर, क्योंकि वोटिंग परसेंटेज सब जगह से तो अच्छा आ रहा है, इंदौर में अड़तालीस फीसद है, तो क्या इंदौर की प्रकृति ऐसी ही रही है?
देखिए, नहीं, इंदौर की परिस्थिति ऐसी है कि मध्य प्रदेश का अगर आर्थिक राजधानी कहा जाए तो इंदौर शहर है। इंदौर शहर हमको बहुत सारे व्यवसाय देता है, बहुत सारी कॉलेजेस हैं वहाँ, विद्या अध्ययन के मतलब हब हैं वो एक तरह से वहाँ। और इंदौर का जागरूकता तो इतनी ज़बरदस्त है कि स्वच्छता में पहले नंबर पर इंदौर आता है। तो इंदौर के लोगों की सोच भी बिल्कुल अलग है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उनको अपने मत के अधिकार से उनको वंचित रखा। वो अपने दिमाग से अब सोच नहीं पाएंगे, वो अपना चॉइस नहीं रख सकते, वो अपनी कि हमें किसको वोट देना है। इन्होंने जब वो जो कृत्य किया, जैसा अभी पत्रकार हमारे बड़े भाई साहब सुरेश शर्मा जी ने भी कहा कि ये ठीक नहीं किया भाजपा ने, और ठीक क्या नहीं किया, उसका जो, जो बम है, बम को अपनी गाड़ी में माननीय कैलाश विजयवर्गीय जी ने अपनी वाहन में बैठाया और उसमें मेदोला जी साथ बैठे और ये जाके सब इकट्ठे अपनी वाहन में लेके गए और नाम वापस दिलाया।
अरे क्योंकि अक्षय कांति बम की गाड़ी में congress के वरिष्ठ नेता नहीं बैठे ना, वो तो बोल रहे थे कि भाई मैं तो मेहनत कर रहा था लेकिन कोई आया ही नहीं बड़ा बड़ा नेता मेरे साथ, नामांकन भी अकेले अकेले करने गए थे बेचारे वो।
सुन तो लीजिए, सुन सुन तो नहीं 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 अपर्णा जी, इन अपर्णा जी, अपर्णा जी विपक्ष की पार्टी के बड़े नेता हैं कैलाश विजयवर्गीय जी, मध्य प्रदेश शासन के मंत्री हैं।
जी
वो अपने वाहन में बैठा के ले गए नाम वापसी के लिए। ये बात तय करती है और सिद्ध करती है कि आपने इंदौर के लोगों से उनके मत का अधिकार छीना है, अधिकार छीना है, इसलिए वहाँ रुष्ता है। और रहा सवाल, जैसा हमारा विद्वान पत्रकार ने भी जैसे ही कहा है कि नोटा का अधिकार हमें संविधान ने दिया है, अगर वो नोटा की तरफ जाते हैं तो ये निश्चित रूप से मान लीजिए आप भाजपा को एक बहुत बड़ा सबक होगा, क्योंकि मध्य प्रदेश की राजनीति में इस तरह की राजनीति कभी हुई नहीं है।
सुरेश जी आपकी बात पर कुछ कहना चाह रहे हैं, पहले उनका रिएक्शन ले लेते हैं। जी सुरेश जी।
देखिए, सबसे सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूं कि इंदौर में चौदह लोग चुनाव लड़ रहे हैं, congress का कैंडिडेट नहीं है, इसलिए ये कहना कि लोगों को, इंदौर के लोगों को मतदान का अधिकार छीन लिया, ये तो जायज नहीं है। congress के लोगों को मतदान का अधिकार छीन लिया। और दूसरा एक बहुत स्पष्ट बात है, क्योंकि हम बहुत बड़े चैनल पर बात कर रहे हैं, नोटा जो है वो संविधान का कोई प्रावधान का के अंतर्गत नहीं है, वो चुनाव आयोग का एक निर्देश है, इसलिए उसको संविधान से मत जोड़िए। संविधान का जो वातावरण इस समय राजनीति का चल रहा है कि संविधान का क्या हो जाएगा, इस टाइप की बातें, हर चीज संविधान के अंदर ले जाने की कोशिश नहीं करना चाहिए।
सुदेश जी।
देखिए, संविधान, संवैधानिक संविधान ही हमें चुनाव आयोग की संस्था बताता है, संविधान ही चुनाव कराने के लिए प्रेरित करता है, तो संवैधानिक क्यों नहीं हो सकता वो साहब?
हम्म
आप बताइए। यह मध्य प्रदेश का मिजाज है, दो ही राजनीतिक दल हैं, congress और भाजपा। अब एक congress को आपने बिठा दिया है किसी भी तरह, ईडी हो, सीबीआई हो, IT हो, पैसा हो, धनबल हो, बाहुबल हो, जैसे भी आपने उसको बिठा दिया, तो ये समझ लीजिए दो पार्टियां हैं, जो आठ जो प्रत्याशी और हैं वो किसी राजनीतिक दल के नेता नहीं है, वो इतने लोकप्रिय नहीं है जिन पर जिन पर जनता विश्वास करती, जानती नहीं है।
हम्म
congress और भाजपा दो ही दल है मध्य प्रदेश में, तीसरा दल आप बता दीजिए जिसने।
नहीं, एक बात सही है, एक बात तो सही है, एक बात तो सही है कि जब से ये नामांकन वापसी हो गई उसके बाद से इंदौर का चुनाव जो है फीका फीका नजर आया। bjp भी सोच रही होगी कि प्रचार अपर्णा करना ही क्यों, संपर्क इतना जनसंपर्क के लिए इतना जोर लगाना ही क्यों, क्योंकि मालूम है कि जीतना है। बृजगोपाल लोया साहब कह ही रहे हैं। लोया साहब, ये जो जीतने का, और मैं मैं ये आपसे समझना चाह रहा हूं कि नोटा का प्रचार, आप भले उसे निगेटिव कैंपेनिंग कहिए या कुछ भी कहिए, लेकिन आपको क्या लगता है कि कितने वोट नोटा में पड़ेंगे?
जी, आप एक मिनट अंतिम शब्द प्रश्न के।
जी।
नहीं देखिए, मैं आपसे फिर कह रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी को जीतने के लिए किसी चीज की आवश्यकता नहीं है। उन्नीस सौ चौरासी के बाद
मतदाता की तो है।
नहीं नहीं, हम कभी इंदौर में आप मार्जिन देखेंगे, हमारा साढ़े पांच लाख वोट का मार्जिन था। congress का उम्मीदवार रहता तो और अच्छा चुनाव होता, हम तो ये कह रहे हैं। परंतु यदि congress का उम्मीदवार की गाड़ी में कोई उनका नेता बैठने तैयार नहीं होता, उनके नामांकन में लोगों को ये लगता है कि धूप बहुत है, हम सीधे गाड़ी से कलेक्ट्रेट पहुंचेंगे, तो इस परिस्थिति में कैसे उम्मीदवार चुनाव लड़ेगा? पार्टी से उम्मीदवार होना यानी एक सामूहिक नेतृत्व की भावना होती है, परंतु जब आप लोगों को टिकट देकर अकेला छोड़ देते हैं तो इन परिस्थितियों के लिए congress को तैयार रहना पड़ेगा। और केवल इंदौर में नहीं हुआ, आप याद कर, ध्यान रखें, अन्य
इन परिस्थितियों मतलब किस प्रकार की परिस्थितियां कि प्रत्याशी अपना नाम वापस लेगा और bjp में शामिल होगा, इसके लिए congress तैयार है?
उड़ीसा
या प्रत्याशी या प्रत्याशी के पक्ष में उसकी पार्टी के लोग प्रचार नहीं कर रहे हैं तो वो चुनाव नहीं लड़ेगा और दूसरे दल में शामिल होगा?
नहीं, congress
किन परिस्थितियों की बात हो रही?
नहीं, विरोध में क्या करता है ये उसका व्यक्तिगत विषय है, परंतु प्रश्न इस बात का है कि यदि वो पार्टी से उम्मीदवार है तो पार्टी अगर उसके साथ उसे खड़ी नजर नहीं आएगी तो उसे क्या करना चाहिए? आज आप और मैं यहाँ कर रहे हैं, मैं आज यहाँ जो चर्चा कर रहा हूं वो भारतीय जनता पार्टी के भी आपसे कर रहा हूं। यदि कल पार्टी मेरे साथ खड़ी ना हो तो मुझे क्या करना चाहिए? ये देखिए बहुत गंभीर प्रश्न है, इसको राजनीति में congress
लेकिन नोटा तो सरदर्द बना ना आपके लिए कहीं ना कहीं, ताई ने भी इस बात को जाहिर किया। congress का प्रत्याशी होता तो लड़ाई आपके लिए आसान होती है, बात मानती हूं मैं भी, लेकिन congress का प्रत्याशी नहीं है और नोटा आ गया तो लड़ाई कहीं ना कहीं।
आप देखिए जी
जी
जी छोटा सा उत्तर है, जिनके कहने से कभी इंदौर की जनता ने उनकी पार्टी congress को वोट नहीं दिया, उनके कहने से नोटा का वो बटन दबाएंगे, ये आज कहना बहुत जल्दीबाजी है।
लेकिन लेकिन अपर्णा अपर्णा मैं फिगर्स पे जाना चाह रहा हूं कि 2014 और 2019 इंदौर में अगर नोटा के वोटों की बात की जाए तो 5000 के आसपास 2014 में वोट डले थे, 5000 के आसपास, 6000 के आसपास 2019 में वोटिंग हुई है नोटा को लेकर के।
क्या मिला?
क्या लोया साहब, मैं ये समझना चाह रहा हूं कि क्या इस बार भी आंकड़ा इतना ही रहेगा, और अगर इससे कई गुना ज्यादा होता है तो bjp क्या अपने अंतर मन में झांक कर देखेगी हमने क्या किया?
नहीं नहीं, पहले देखिए आप, मैं फिर से कह रहा हूं कि किसी का उम्मीदवार भाग जाए वो उसकी रखवाली करना भी भारतीय जनता पार्टी की जिम्मेवारी नहीं, पहली बात। और दूसरी जो आप कह रहे हैं आज congress के अगर जिम्मेवार लोग वहां नोटा को वोट देते हैं, इसका पहला मतलब है ठीक है आपको भारतीय जनता पार्टी पसंद नहीं है, ये आपका विचार हो सकता है, मगर दूसरे चौदह उम्मीदवार भी आपको पसंद नहीं है, यानी इंदौर में आपको कोई पसंद नहीं है, ये भी इसको प्रमाणित करता है। आप किसी के खड़े होते, आपने सूची दिल्ली बुलवाई।
हम्म और नहीं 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 नहीं, एक एक चीज और देखिए, सुमित्रा ताई, अपर्णा मैं रोकना चाह रहा हूं क्योंकि आप ही की बात को मैं कोट कर रहा हूं।
जी जी।
सुमित्रा ताई कितने फोन उठाएंगी, कितने लोगों को समझाएंगी कि हमारा तो प्रत्याशी खड़ा है ना। मेरा यह कहना है कि bjp के वो लोग जिन्होंने सुमित्रा महाजन को, आपने तो बाइट सुनी होगी, उन्होंने कहा कि कई हमारे लोग ये कह रहे थे कि bjp ने जो किया हमको पसंद नहीं आया, इसलिए हम नोटा को दबाएंगे। उनके लिए क्या?
नहीं देखिए, भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसा दल है जिसमें वैचारिक स्वतंत्रता है, बाकी लोगों में तो है नहीं। मगर मैं ये कहता हूं कि अब क्या सुमित्रा ताई जी का पूरा बयान भी तो सुनिए कि मैंने से ये कहा कि नहीं, हम भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को ही वोट देंगे।
पूरा सुना।
ये भी तो आप उस बयान को आधा किया आप उसे जब
हाँ हाँ, उन्होंने ये कहा, उन्होंने ये कहा कि हमारा प्रत्याशी तो खड़ा है ना, दूसरे दूसरा दूसरा प्रत्याशी बैठा है।
हाँ
तो उसी बात पर फिर वीडी शर्मा जी की बात याद आती है जिसमें वो ये कहते हैं कि सिक्का तो उनका खोटा था। बताइए, खोटे सिक्के को आपने अपने दल में ले लिया,
नहीं नहीं, हम आपसे फिर कह रहे हैं कि यदि उनके लिए कोई सिक्का खोटा है तो हमारा, हम तो आपसे बड़ा स्पष्ट कहते हैं, हम तो ये, हम तो
हम उसको चला देंगे मार्केट में।
<laughs> बिल्कुल, मैं यही बोलने वाली थी कि बृजगोपाल लोहिया जी।
देश को धारा से हम कह रहे हैं, आज भी कह रहे हैं, जो व्यक्ति इस विचारधारा में शामिल होना चाहता है उसका स्वागत है। जो राष्ट्र निर्माण के लिए, जो देश के गौरव के लिए, जो भारतीय सनातन संस्कृति के लिए काम करने की सहमति रखता है, वो अपने
तो नई टकसाल है क्या कि खोटे सिक्कों को नई टकसाल में नए तरीके से मार्केट में लाया जाएगा?
नहीं नहीं, देखिए मैं फिर से कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा ही खरा सिक्का है। और जब आज आप देख रहे हैं कि किस तरह चौरासी से चौबीस तक इन चालीस सालों में देश बदला है, देश की राजनीति बदली है, देश की राजनीतिक दिशा बदली है और राजनीति के मुद्दे बदले हैं। आप याद करिए कि चौरासी तक के चुनाव किस तरह हुआ करते थे कि बड़ा पेड़ हिलता है तो गिरता है तो जमीन हिलती है। आज किसी में ये कहने का सामर्थ्य नहीं बचा है। ये इसलिए नहीं बचा है क्योंकि एक विचारधारा ने देश में स्थायित्व को प्राप्त किया है और जो देश विरोधी विचारधाराएं थी
हम्म हम्म
ठीक है, स्वदेश जी, एक रिएक्शन आपसे इसी बात पर, विचारधारा ने प्रभावित किया है इसलिए तमाम जो बाकी दलों के लोग हैं वो भी इससे प्रभावित होकर जा रहे हैं, लेकिन नेता नीति नियत का तो अभाव है congress के अंदर।
उनको कहीं जनता।
आप कह रहे हैं कि जनता चुनाव लड़ रही है, लेकिन कैसे विश्वास करें?
देखिए अपर्णा जी, बिल्कुल साफ सी बात है, मैं दोबारा फिर दोहराता हूँ, राजनीति विचारधारा की ही चीज़ है। अगर विचारधारा आपके अंदर है, मैं समझता हूँ मुझे क्या बड़े नेताओं ने फ़ोन नहीं किए होंगे कि आप भी ज्वाइन कर लीजिए, बड़े बड़े दिग्गज नेताओं ने फ़ोन किए, पर मुझे पता है कि मैं उन्नीस सौ चौरासी में rahul gandhi जी के साथ पचासी में शामिल हुआ था congress में, आज तक congress का सदस्य हूँ। मुझे ये पता है कि congress के वही लोग हैं जिन्होंने अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी, अंग्रेजों को खदेड़ा भगाया, अंग्रेजों से माफ़ी तो नहीं मांगी। आप तो माफ़ी माफ़ी वीरों को अपना उपासक मानते हो या ये कहो उन्हें प्रेरणा स्रोत मानते हो, उन्हें अपना आदर्श मानते हो, तो हम नाथूराम गोडसे नहीं हो सकते, हम नहीं हो सकते।
लेकिन स्वदेश जी फिर देखिए इसमें इसमें कमी कहाँ रह जाती है, फिर आप ये समझिए, ब्रेक
हम, हम दे
ये
का वक्त हो रहा है, लेकिन अपर्णा फिर स्वदेश जी जब ये बात कहते हैं तो कमी ये रह जाती है कि स्वदेश जी को तो ये पूरी चीजें बताई गई, लेकिन उन्हीं के साथियों को ये बात नहीं बताई गई, या बताई गई तो उन्होंने पूरी तरीके से भरोसा नहीं किया। अगर भरोसा किया होता तो।